Business analytics business analytics information technology और मैनेजमेंट का एक हसीन इम्तिजाज है। Business Analytics एक उभरता हुआ फील्ड है। Business Analytics के बगैर जो रिवायती कारोबार है ये आगे नहीं बढ़ सकते। तो आइए देखते हैं कि Business Analytics क्या चीज़ है और इसकी क्या क्या फ़वाइद हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि Business Analytics होता क्या है। सो Business Analytics एक कंप्लीट ह्यूमन स्किल सेट होता है जो कि मुख्तलिफ़ टेक्नोलॉजीज़ को मिला के किया जाता है। इसमें इटरेटिव एक्सप्लोरेशंस भी होते हैं, इसमें इन्वेस्टिगेशन ऑफ द पुराने पास्ट बिजनेसेस भी होते हैं और साथ साथ एक बसीरत के लिए भी काम करना पड़ता है कि आगे जो है क्या हमें फ्यूचर नज़र आता है किसी business का, और साथ में ही जो है स्ट्रेटेजिक प्लानिंग से भी काम लिया जाता है। Business Analytics में दो अहम चीज़ों पे फोकस किया जाता है, एक ये है प्रेडिक्शंस और दूसरा है प्रिस्क्रिप्शंस। तो इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे, मगर इससे पहले एक और टर्मिनोलॉजी जिसको कहते हैं बिजनेस इंटेलिजेंस, ये जो है वो डिस्क्रिप्शन और रिपोर्टिंग पे भी बेस करता है। सो, हम जानते हैं कि Business Analytics हमारे लिए क्या करता है। ये मुख्तलिफ़ चीज़ें हमारे लिए करते हैं। इसमें मॉडलिंग एंड न्यूमेरिकल एनालिसिस करता है, फैक्ट बेस्ड मैनेजमेंट करता है हमारे लिए, डेटा ड्रिवन मैनेजमेंट करता है, डिसीजन मेकिंग में हमारी हेल्प करता है और फुली ऑटोमेटेड डिसीजंस के भी हमारे लिए डैशबोर्ड्स बनाते हैं और बिजनेस इंटेलिजेंस और क्वेरी रिपोर्टिंग भी करते हैं और इसके साथ साथ ये हमारे लिए अलर्ट मैनेजमेंट सिस्टम भी तैयार करता है। तो Business Analytics हमारे हमें क्या क्या जवाब दे सकते हैं? ये हमें बता सकता है कि अभी क्या हो रहा है, आ, ये हमें बता सकता है कि क्या ट्रेंड्स हैं, क्या क्या जो पैटर्न्स पाए जाते हैं किसी भी business में, और ये हमें ये भी बताएगा कि नेक्स्ट क्या होने वाला है पाँच साल में, दस साल में, पुराने डेटा को यूज़ करते हुए। और ये और इसके अलावा ये हमें जो है बेस्ट पाथ भी बताता है कि जो सबसे शॉर्ट पाथ और सबसे ऑप्टिमाइज पाथ जिससे हम ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। इसकी एग्जांपल क्या है और ये कहाँ कहाँ यूज़ होती है, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ वो है बिहेवियर Analytics है, कॉम्पिटिटर Analytics है, मार्केटिंग Analytics में यूज़ होता है। इसके अलावा कस्टमर Analytics में, प्राइसिंग Analytics और रियल एस्टेट में भी बहुत यूज़ होता है, साइबर सिक्योरिटी में और जनरल साइबर में भी यूज़ होता है साइबर Analytics. इसके अलावा जो है इसके इंटरप्राइज Analytics यानी पूरे बड़े बड़े बिजनेसेस में जो है इसके यूज़ होता है। फ्रॉड डिटेक्शंस में बैंक्स में Analytics में यूज़ होता है, रिस्क Analytics में भी यूज़ होता है, हेल्थ केयर Analytics में, टैलेंट Analytics में, एच आर एच आर एक्विजिशंस में, ट्रांसपोर्टेशन Analytics में एज वेल में, ताकि सप्लाई चेन को जो है ना समेटा जाए और इससे कम से कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाया जाए। और specially the last but not the least सबसे जो आखिर वाला है वो है फाइनेंशियल Analytics में। Thanks for watching आपका बहुत शुक्रिया देखने का और प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए।